इस वीडियो एपिसोड में आप सुमुका स्वालत है। कॉस्टन्स तो हर साल इसमें आते रहते हैं लेकिन SBI ने उन्हीं कॉस्टन्स को कुछ अलग धंक से पेश करने का फैसला किया ताकि रेयल में जो जन्यून कैंडिडिट है जिसने स्टडी किया है जिसे मतबटिक समझ में आता है वो इसे तुरंत बरा सके है। आई देखते हैं। Directions, solve the given quadratic equations and mark the correct option best on your answer. First है, two statements है, solve कीजिए, x और y के values आएंगे और इनमें से कौन सा option होगा। ऐसा है कि हर question में यह options अलग-अलग थे, तो बार-बार इनहें कौन लिखे, यह order नहीं था, हर question में अलग-अलग order था, जो answer होता था ढोड़ के लिखेंगे। पर हम लोग उने सुविदा के लिए एक option ले लिया और जो answer है वो है, तो आईए solve करते हैं, first question, देखें, हमारा जो first question है, first, क्या है, x-2 whole square, बिना pain paper के आप बोलेंगे, लेकिन plus minus 3 है, तो क्या होगा, मैं करके दिखाता हूँ। जब आपने कहा, x-2 whole square is equal to 9, तो इसका मतलब ये होता है, कि x-2 is equal to plus minus 3 square उगलिया, यानि x का value हुआ, अगर minus 2 है, plus 3, तो ये उधर गया, plus 2, plus 2, और x का value हुआ, plus 2, और यहां क्या है, एक बार plus 3, और दूसरी बार minus 3, इसका मतलब ये हुआ, कि x का value 5 है, या minus 1 है, x के ये 2 values है, और ये 1st से निकला, x का value, second, second देखे, ठीक उसी तरह से, 2y plus 8 whole square, इस equal to 16 है, इसका मतलब 2y plus 8 जो है, plus minus root over 16, यानि 4, यानि इसका मतलब निकला, 2y is equal to minus 8, और 2y is equal to minus 8, एक बार plus 4, दूसरे बार minus 4, यानि इसका मतलब निकला, y is equal to, ये minus 4 divided by 2, यानि minus 2, और, minus 12 divided by 2, minus 6, बर ये होगा कि नहीं, y का value minus 2, और minus 6, चल्दे बुले, इन दोनों को combine करेंगे, तो आप एक number line कीचे, और उसमें देखिये, x का value 5 होगा, तो कहां होगा, minus 1 होगा, तो कहां होगा, minus 2 कहां होगा, minus 6 कहां होगा, y का value इन दोनों में से कोई है, x का value इन दोनों में से कोई है, for all cases x is greater than y, for all cases x is greater than y, x is greater than y, यानि c is the answer, वहली होगा कि नहीं, तो इसका एंसर क्या हुआ, C, रहने देते हैं, वहां नहीं लिखते हैं, यही रहे, C is the answer, ठेक है, आगे बड़े, second number question, आई, second number question देखते हैं, यहां यहां answer C, दिखे देते हैं, answer is C, action, ठेक है, इसके बाद आई, second number question, पोली, इस question में, पूरा कॉंसर्फ चेक होता हैं, यही है, इस second number question है, आप देखिए, लिखने का प्रयास है, इसे आप जानते हैं, मैं पहले इसको लिख देता हूँ, कि आप जानते हैं, कि other x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta is equal to 0 safe है, तो इसका मतलब x का value alpha और beta होता है, यह हम जानते हैं, इसे लिए equation को इस से प्रयास है, इस पर बहुत बात हो चुकी है, इसलिए मैं ज्यादा नहीं करता हूँ, लिखता हूँ, यह क्या है, x square है, minus 16x है, plus 64 is equal to 0 है, हम लोग इसको आसानी से देखते हैं, कि यह तो बहुत आसान है, यह क्या हो रहा है, यह हो रहा है, x minus 8 whole square is equal to 0, कैसे हो रहा है, यह हमें साफ साफ देख रहा है, minus 2 into x into 8 plus 8 square is equal to 0, कैसे नहीं जला रहा है, तो इसे लिए हम लोग इसको रिख सकते हैं, और x minus 8 whole square is equal to 0, यह बताता है, कि x equal to 8, इसमें भी चेक हुआ, कि यह चीज़ें आपको दिखाई देती हैं या नहीं, second number देखी, y square minus 16y plus 63 is equal to 0, आप जानते हैं, plus into plus plus हुआ, 1 into 63, 63 हुआ, two parts में ऐसा आड कीज़ें कि plus add करने के पर 16 आए, तो 9 into 7, 63 को 9 into 7 कहा, और 9 plus 7 16, इस पर detail हम लोग बात पहले कर चुके हैं, 9 plus 7, जल्दी बोई है, y, और plus dot dot dot, यह बताता है, कि y का value 7 और 9 है, अगर हम number 9 पर इसको दिखाएं, तो साब देख रहे हैं, यहाँ 7 है, यहाँ 8 है, यहाँ 9 है, हम दो देख रहे हैं, y का value, इन दोनों में से कोई है, x का value तो यह है, तो x का value y से बढ़ा भी हो सकता है, छोटा भी, ऐसा कोई relation नहीं है, जिसमें x is less than, और greater than y हो, याँ अंसर is e, no relation, बोलिये, यह समझ में आया की नहीं, इसका अंसर क्या हुआ, e is the answer, ठीक है, इसके बाद आगे मुनें, next, third number question दीखता हूँ, मतलब, आपको डराना चाहरा है, अरे कूच नहीं है, यह first दिंपर कहता है, कि 25 l square है, minus 15 l है, plus 2 is equal to 0 है, वेर हमने वो बोल सकते हैं, l is equal to 1 by x, बस जो आएगा उलट दिजेगा, बाकी तो चीजें हुआगी ही नहीं, plus into plus, plus 25 into 2, 50, 50, 10 into 5, 50, उससब मैं नहीं लिख रहा हूँ, क्योंकि हर को, एपिसोड में आप इसको बनाते हैं, 10 into 5, 50, 15 को दिखेंगे, 5 plus 10, यह वैसे ही रहेगा, यह वैसे ही रहेगा, 25 से divide करेंगे, 25 से divide करेंगे, compare करेंगे, हमें पता है, कि l का value क्या हैगा, 1 by 5, 5 by 25 है न, 1 by 5, और 2 by 5, इसलिए x का value क्या होगा, 1 by, यानि यह 2.5, 5 by 2, और 5, बस यही तो चेक हो रहा था, मैंने थोड़ा sort किया है, problem तो नहीं है न, इसको यहीं पर cancel कर दिया, और फिर यहां पर reverse कर दिया, क्योंकि l का value क्या है, ठीक उसी तरह से, ठीक उसी तरह से, थार्ड में, यह क्या है, 40, 40, हम लिख सकते हैं, 40 m square, फिर लिखते हैं, plus 1, और is equal to 13 m, where, where हम कर सकते हैं, क्या problem है, यह 40 m square है, minus 13 m है, देखे, देखे, plus 1 is equal to 0 है, 40 into 1, 40 plus into plus, plus add क्याना चे, 8 into 5, 48 plus 5, 13, लिखेंगे, 5 plus 8, और 40 से divide करेंगे, divide करेंगे, और कुछ करने के जरूते हैं, comparing, तो m का value क्या होगा, 1 by 8, और 1 by 5, तो high का value क्या होगा, 5 और 8, वह ज़िए, 5 और 8, अगर number line पर आप सजाते हैं, तो क्या दिखता है, यह 2.5 है, यह 5 है, यह 8 है, 2.5 यह 5 हो, तो इसको x कहते हैं, 5 यह 8 हो, तो y कहते हैं, तो x is less than or equal to y, होगा कि नहीं, 5 होगा तो बराबर है, यह लेस है, तो x is less than or equal to y, किसको बोलते हैं, 1, या यह यह दाइंसर, ज़र दे बरी है, सो, यह दाइंसर, होगा कि नहीं, यह दाइंसर, बरी, समझ में आगया, इसके बाद चलिए, अगले यह question की यो, नेक्स जो question है, 4th number, 4th number question देखते हैं, उसी तरह का है, वैसे ही बनाएंगे, 4th number question भी, उसी तरह से बनाएंगे, इसी तरह से नहीं खेंगे, 48, 1st वाला जो है, 48l square, minus 14l, plus 1 equals 0, तो where, आप देख रहें की, l is equal to 1 by x, तो इसके बाद solve करना, आपको पता है, plus into plus plus, 48 into 148, plus आने का मतलब, break किजिए की, add करके, यह आए, तो 8 into 6, 48 वा, 8 plus 6, तो आमने लेखा, 6 plus 8, ठीक है, और 48 से divide किया, उसके बाद चीजें भही है, तो l का value क्या है, 6 से काटा, 1 by 8, और 1 by 6, इसलिए x का value क्या हुआ, 6 और 8, प्ल्टा, second number हम लोग दिखते हैं, second number क्या है, 45, 45 माल लिजी, m square, plus m, is equal to 2 है, where, m is equal to 1 by y, तो क्या दिखना है अब, 45 m square, plus m, minus 2 is equal to 0, plus into minus minus, इसमें पूरा test हो जाएगा, plus into minus minus, लेस्ट करके आना है, 45 into 2, 90, 10 into 9, क्योंकि हमें, लेस्ट करके 1 लाना है, तो क्या लिखेंगे, 10 minus 9, लेकिनिया, plus हमें minus चाहिए, तो sine reverse, कर दिया, और 45 से डिवाइट किया, जल देखो लिए, इसको मैं डेटेल नहीं दिखा रहा हूं, क्योंकि हर वीडियो में दिखाता हूं, किसे भी वीडियो में आप देख लीजेगा, और dot dot dot, तो m का वैल्यू क्या हुआ, minus, और, और 1 by 5, ठीक, तो y का वैल्यू क्या हुआ, reverse, minus 4.5 और 5, अब अगर आप नंबर लेंग पर दिखाएंगे, चीजों को देखिए, तो आपको, minus 4.5, यहां पर 5, यहां पर 6, और यहां पर 8, यह x है, दोनों में से कोई, यह y है, दोनों में से कोई, x is greater than y, clearly, तो x is greater than y मतलब, c is the answer, होगा की नहीं, तो एंसर क्या हुआ फूर्थ नंबर का, c is the answer, ठीक है, इसके बाद, आईए next, x is greater than y मतलब c, next last 5 नंबर कॉश्चन है, उसको उन्लों देख लेते हैं, 5 नंबर कॉश्चन देखिए, देखिए, यह तो बस simple quadratic equation है, इसमें कुछा special नहीं है, लेकिन कुछ नंबर कुश्च तो होगा, x square plus 3x minus 4 is equal to 0, यह test होता है, plus into minus minus test होता है, less करके लाना है, 4 into 1, 4, 4 into 1, 4 into 1, 4, क्या लिखेंगे, 4 minus 1, लेकिन plus है, हमें तो minus चाहिए, तो हमने ऐसे लिखा, और बस, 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 तो x का value क्या है, minus 4 और 1, उसी तरह से लिए हम second बात करते हैं, तो क्या आता है, y square, plus 10y, plus 24, is equal to 0, plus into plus, plus add करके लाना है, और 24 है, तो 6 into 4, 4 into 6, sum is 10, यानि हम लिखेंगे, 6 plus 4, लिखेंगे, लिखेंगे, यहाँ plus है, इसी लिए, मतलब, quadratic equation के सारी concept को, इन 5 questions में सामिर कर लिया लिया है, यही इस एक्जाम की खुबसूर्ती है, देखें, तो minus 6 और minus 4, number line पर जदी हम लोग दिखाएंगे, तो क्या दिखेगा, minus 6, यह minus 4, और यह 1, अगर y बोलेंगे, तो इन दोनों में से, और x बोलेंगे, तो इन दोनों में से, x is greater than equal to y, y, क्या सांदार कोश्चन है, x is greater than or equal to y, यानि d is the answer, बोलें, इसका जो अंसर हुआ, d is the answer, बहुत बहुत सांदार कोश्चन है, इसमें रेल में आपने इंजॉाई किया होगा, अब तक मुझे नहीं दखता है, कि किसी एक्जाम में, data inequality के, इतने सुन्दर कोश्चन आये थे, इवन किसी बैंक प्यों में भी नहीं, पर मैं ये कहता हूँ, कि क्या ये कोश्चन बहुत मुश्कल है, अगर आपका concept clear है, तो क्या आपको दिक्कत होगी, ऐसा ही एक्जाम होना चाहिए, ओके, पूरे मैं से तैयारे किजिए, आपको success चरू मिलेगा, All the best.